तो जो हमारा एपिसोड है वो कुछ इस तरह से स्टार्ट होता है कि जो हमारा ऐश होता है वो प्रोफेसर कुकुई के हाउस को छोड़कर Pokemon स्कूल के लिए जा रहा होता है अपने पार्टनर पीकाचू और रोटोम के साथ। लेकिन जैसे ही वो जा रहा होता है उसी रास्ते में उन्हें एक Pokemon दिखाई देता है जो रोटोम उन्हें इन्फॉर्म करता है कि ये जो Pokemon है ये लिटन है। और ऐश को तब याद आता है कि हम इस लिटन से पहले भी मिल चुके हैं। तो जो ऐश है वो लिटन के पास जाता है और उसको अपने जो उसका टिफ़िन होता है, कैसे कह सकते हो लंच होता है, उसमें से सैंडविच का जो एक पीस होता है वो ऑफ़र करता है। लेकिन जो लिटन होती है वो काफ़ी चालाक होती है, तो वो वहाँ से जंप करके ऐश का जो पूरा सैंडविच है उसे ग्रैब कर लेती है और वहाँ से भागने की कोशिश करती है। लेकिन जो ऐश होता है वो उसकी पूंछ को पकड़ लेता है, लेकिन लिटन किसी तरह से उससे बचने में कामयाब हो जाती है फ्यूरी स्वाइप का इस्तेमाल करके। और उसी बीच जो पिकाचू है वो गलती से ऐश को जो है वो थंडरबोल्ट का शॉक दे देता है। लेकिन उसी के बाद जो रोटोम होता है वो ट्राई करता है लिटन को स्टॉप करने के, लेकिन लिटन जो है वो उसे किक कर देती है और वो वहाँ से भागने में सफल हो जाती है। फिर उसी के बाद जैसी जो लिटन है वो गार्डन से अपना रास्ता जैसे ही जा रही होती है तो उसकी जो मुलाकात होती है वो होती है एक अलोलियन अलोलन पर्शियन से, जो कि उसका रास्ते को रोक देती है। अलोलियन अलोलियन सॉरी अलोलन पर्शियन सॉरी मैं इसको पर्शियन ही कहूँगा। <clears throat> जो पर्शियन होती है वो लिटन पर हमला कर देती है और उसका जो सैंडविच है उसको पकड़ लेती है। लिटन उस पर एम्बर से, सिर्फ एम्बर से हमला करती है, लेकिन उससे कुछ नहीं होता, जो उसका जो सैंडविच होता है वो बर्न हो जाता है। और इसी बीच जो लिटन है वो वहाँ से भागने में भी कामयाब हो जाती है और जो पर्शियन होती है वो अपने मालिक के पास वापस चली जाती है। फिर वहीं से जैसे ही हमारा जो ऐश है वो स्कूल पहुँच जाता है, ऐश अपने क्लासमेट से इस एनकाउंटर लिटन के साथ जो एनकाउंटर हुआ उसके बारे में बातचीत करता है। तो उस पर मेलो जो है वो उससे बताती है कि जो लिटन है वो हमेशा खाने के लिए जो स्ट्रीट्स है वहाँ पे घूमता रहता है। और वहीं पे जो सॉफोक्लीज होता है वो भी उसे बताता है कि जो वो लिटन है उसको पीपल यानी लोगों के साथ घुल मिल के रहना उतना ज़्यादा पसंद नहीं है। और जो किया कियावे होता है, कियावे वो बताता है कि उसने लिटन को कई बार मार्केट से जो बेरीज़ है उसको चुराते हुए भी देखा है। सो उसी पर वो उससे पूछते कि ऐश क्या तुम्हारा कुछ प्लान है लिटन के साथ डील करने का? तो ऐश उस पर कहता है कि हाँ, मेरे पास उसे एक सबक सिखाने का सबक सिखाने का एक अच्छा सा तरीका है। तो उस पर लिली जो है उससे पूछती है कि इससे तुम्हारा क्या मतलब है? तो ऐश कहता है कि मैं उसे पकड़ने वाला हूँ। फिर उसके बाद जो लिटन होती है वो मार्केट जो प्लेस है वहाँ पर इधर उधर देखती है और उसे दिखाई देता है कि जो हमारी टीम रॉकेट होती है वो वहाँ पर अपने ड्रिंक और फ्रूट्स को एंजॉय कर रहे होते हैं और तीनों के बीच बातचीत ऐसी चल रही होती है। लेकिन फिर तीनों नोटिस करते हैं कि जो फाइनल पीस है, जो चीज़ वो खा रहे होते हैं उसका वो मिसिंग है। तभी जो म्याउथ है वो लिटन है उसको स्पॉट कर लेता है और उस पर अटैक करता है फ्यूरी स्वाइप से। बट जो लिटन होता है वो उस पर एम्बर का इस्तेमाल करके वहाँ से निकलने में कामयाब हो जाता है। वहीं जो हमारे ऐश और प्रोफेसर कुकुई होते हैं, वो मार्केट प्लेस में ऐसी वॉकिंग कर रहे होते हैं, उनके हाथ में वेजिटेबल्स होते हैं और उसी मतलब उनके हाथ में एक बास्केट होता है वेजिटेबल्स का, लेकिन उसी टाइम जो ऐश है वो लिटन को स्पॉट कर लेता है भागते हुए, उसे भागते हुए वो देख लेता है और वो उसका पीछा करता है। लेकिन उसी टाइम जब प्रोफेसर कुकुई उसको देख कर थोड़ा शौक होते हैं तो रोटोम उन्हें रोटोम उन्हें पूरी स्टोरी बताता है कि क्या हुआ था पहले। सो इसी बीच जो ऐश होता है वो भागते भागते लिटन का पीछा कर रहा होता है और वो वहीं जब वो एक स्टोर के बाहर रुक जाता है और देखता है कि जो लिटन है वो गायब है। सो वहीं पर उस स्टोर की जो ओनर होती है एनेला, वो ऐश को सम मतलब थोड़ी सी बेरी जो है वो ऑफ़र करती है। लेकिन जो ऐश होता है वो उससे मना कर देता है और कहता है कि वो एक लिटन को ढूंढ रहा है जो इस फ्लोर पर भाग रही थी। तो जो उस स्टोर की ओनर होती है एनेला, वो ऐश को कहती है कि मतलब एक तरह से काम डाउन कर देती है, उसके गुस्से को शांत करती है और उसे बताती है कि तुम्हें ऐसे नहीं करना चाहिए, तुम्हें जो लिटन है उसके साथ खेलना चाहिए, उसे बैरी देना चाहिए। तो वो ऐश को और भी बताती है कि जो एलोला है वहाँ पे उसका जो नेचर है वो है Pokemon के साथ मतलब एक तरह से शेयरिंग का, और जो एनेला है उसको Pokemon यानी वो जो लिटन है उसको खाना खिलाना बहुत अच्छा लगता है। तो फिर उसी के बाद जो लिटन होती है वहाँ से चली जाती है। तो ऐश उनसे पूछता है कि क्या आपको पता है कि जो लिटन है वो कहाँ रहती है या कहाँ जाती है? तो उसी पर जो एनेला कहती है कि मुझे कोई आइडिया नहीं है कि लिटन कहाँ रहती है या वो कहाँ जाती है। सो इसी बीच जो हमें लिटन का जो सीन दिखाई देता है कि जो लिटन है वो एक ओल्ड हाउस जो होता है, एक बहुत ही पुराना हाउस होता है, उसके अंदर जा रही होती है। वहीं पर जो उसका एक एक तरह से कह लो उसी घर में एक सोफ़ा होता है जिस पर एक बहुत ही बूढ़ा जो स्टाउटलैंड होता है वो लेटा हुआ होता है और लिटन उसी स्टाउटलैंड को कुछ बेरी ऑफ़र करती है जो उसे एनिला ने दी थी। स्टाउटलैंड उन बेरीज को खा लेता है और उसके बाद वो बाहर जाते हैं उस घर के, जहाँ पर हमेशा की तरह जो स्टाउटलैंड है वो लिटन को कुछ मूव्स, फायर मूव्स सिखा रहा होता है। और उसी के बाद जो वो हैं रात के टाइम पे वो सो जाते हैं और लिटन जो है वो एक सपना देखती है जो कि एक बहुत ही बुरा सपना होता है। और उसके बाद जो सपने में है वो स्टाउटलैंड के जो बैक है उस पर उड़, उसकी पीठ पे बैठ के उड़ रही होती है। और उसी के बाद जिसका सपना वो ख़त्म होता है, वो थोड़ी डरती लिटन उस सपने को देख के थोड़ा डर जाता है कि कि ये कैसा था, लेकिन उसी के बाद वो थोड़ी शांत हो जाती है, अपने सपने को छोड़ देती है। सो, इसके बाद जो फिर अगला दिन होता है, वहीं पर जो हमारा ऐश और पिकाचू होते हैं वो अपने Pokemon स्कूल के लिए जा ही रहे होते हैं। जो उन्हें बीच में दिखता है कि जो लिटन है वो अपने मुंह में एक बेरी को दबाए हुए खड़ी है, मतलब एक तरह से हाँ खड़ा है, और वहीं पे जो पर्शियन है वो उसके रास्ते को ब्लॉक करा हुआ है। सो उसी पर जो ऐश है वो अपने रोटोम को कहता है कि ये कौन सा Pokemon है। तो रोटोम पर्शियन की तरफ स्पॉट करके बताता है कि ये अलोलन पर्शियन है। और उसी पर जो ऐश है वो देखता है कि जो अलोलन पर्शियन है वो जो लिटन है उस पर अटैक कर रहा होता है। उसी टाइम जो ऐश है उसे रुकने को कहता है और वो रोटोम जो है, रोटोम सॉरी जो पर्शियन है वो ऐश पे अटैक कर रही होती है, लेकिन उसी वक्त जो ऐश का पिकाचू होता है वो उसे इलेक्ट्रो बॉल से अटैक करता है और पर्शियन डॉज कर लेती है। लेकिन डॉज करते ही जो पिकाचू है वो दोबारा से थंडर बोल्ट का अटैक करता है, जो पर्शियन है उसको हिट कर जाता है और वहाँ से भाग जाती है। उसी के बाद जो ऐश है वो लिटन के पास जाता है और देखता है कि जो लिटन है वो बहुत ही ज़्यादा इंजर्ड है और वो उसको उठाने की कोशिश करता है, लेकिन जो लिटन है वो रिफ्यूज़ कर देता है, यानी मना कर देता है और उसके हाथ को काट लेता है, जिसके कारण ऐश उसे उठा नहीं पाता। और उसी पर ऐश उसे प्रॉमिस करता है कि मैं तुम्हें कुछ नहीं करूँगा, मैं तुम्हें Pokemon सेंटर ले जाऊँगा। लेकिन जो लिटन है वो फिर उसे मतलब से मना कर देती है और एम्बर का अटैक करती है। लेकिन जो पिकाचू होता है वो कोशिश करता है कि लिटन को मतलब एक तरह से अपनी जो उनकी लैंग्वेज है, भाषा उसमें समझाने की कि हम तुम्हें कुछ नहीं कर रहे, हम हमारे साथ चलो Pokemon सेंटर। सो उसी पर लिटन लिटन जो है वो कुछ नहीं कहती और अपनी बैरी की तरफ़ जा रही होती है, जो बैरी उसने वहाँ पे गिरा रखी होती है। उसी पर तब ऐश जो है वो रियलाइज़ करता है कि जो लिटन है वो ट्राई कर रही है कि हम जो उसकी बैरी है उसको प्रोटेक्ट कर सके ताकि जो ऐश है उसे ना ले जा सके, ऐसे लिटन को लग रहा था। लेकिन लेटरली जो मतलब लिटन होती है वो बेहोश हो जाती है और ऐश जो है वो उसे लेकर Pokemon सेंटर चले जाता है। वहाँ पर जो लिटन है उसको एक हीलियोलिस कॉलर दिया जाता है, जैसे कि आपको पता ही होगा क्या होता है कॉलर ऐसे। सो वो दिया जाता है, जिसके मतलब लिटन उसे देख के इतनी खुश नहीं थी तो वो वहाँ से बैरी लेती है और चली जाती है। इससे उसी टाइम जो ऐश है वो जो नर्स जो है वो उसके स्क्रैचेस पर दवाई लगाई रही होती है कि ऐश भी उस लिटन के पीछे चले जाता है। उसको बीच में कियावे और उसका चारिज़ार्ड मिलते हैं और उसी बीच रुक जाता है, लेकिन जो लिटन होती है वो एक फेंच होता है उससे जंप करने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन उसका जो कॉलर होता है वो उसे एक तरह से नहीं करने देता है ऐसा, जिसके कारण जो लिटन होती है वो वहीं रह जाती है और ऐश जो है वो उसे उठा लेता है और उसे कहता है कि अभी तुम शांत हो जाओ और हमारी बात सुनो। सो इसी के बाद जो रात हो जाती है और ऐश जो है वो लिटन को घर ले जाता है और प्रोफेसर जो कुकुई है उनको सब एक्सप्लेन करता है कि क्या क्या हुआ था। और डिनर के टाइम जो ऐश है वो नोटिस करता है कि जो लिटन है वो अपने उस कॉलर के साथ काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड हो गई है और उसे निकालने की कोशिश कर रहा है, लेकिन जो ऐश है उसके सामने बैठता है और उसके साथ बातें करता है ताकि उसके और लिटन के बीच का जो ट्रस्ट है वो थोड़ा बढ़ जाए। लेकिन उसी के बाद जो रात हो जाती है, लिटन जो है वो ऐश के साथ ही सो रखी होती है या सोने का नाटक कर रही होती है और जो हमारा ऐश होता है वो सो चुका होता है और पिकाचू जो है वो भी सो रखा होता है। तो लिटन इस बात का फ़ायदा उठाकर वहाँ से टेबल से अपनी जो बैरी है उसको उठाकर जो दरवाज़ा है उसकी तरफ़ जाती है और वो दरवाज़ा नहीं खोल पाता, लिटन दरवाज़े को नहीं खोल पाता और उसी टाइम जो ऐश है वो आधी नींद में जाता है और गलती से दरवाज़ा खोल देता है। और जब ऐश को पता चलता है कि उसने क्या किया है और वो लिटन का पीछा करने लग जाता है। फिर ऐश देखता है कि जो लिटन है वो उस बेरी को लेकर एक ओल्ड हाउस, जो वही हाउस जिसके बारे में मैंने बताया था, उस घर में जाता है जिसके अंदर जो स्टाउटलैंड होता है वो सोफे पे सो रखा होता है। तो जो लिटन होता है वो स्टाउटलैंड को बेरी दे देता है। ऐश अपने पिकाचू और रोटोम के साथ उस हाउस में एंटर करते हैं और देखते हैं वहाँ पे जो स्टाउटलैंड है वो सोफे पे सो रखा होता है। तब ऐश को जो रियलाइज़ होता है कि हाँ, जो लिटन थी वो खाना केवल स्टाउटलैंड के लिए चुराती थी ताकि उसका जो है लेट लेट वो बाद में डिनर कर सके। देन जो ऐश है वो लिटन के पास जाता है, उसे एक्सप्लेन करता है, उसे मतलब बताता है कि उसका प्लान जो था उसे पकड़ने का था, बट अब उसे पता चल गया कि ये जो प्लान था वो बहुत बेकार था। और इसी को अपोलोजाइज़ करते हुए जो ऐश है वो प्रोफेसर कुकुई के पास वापस जाने की सोचता है और उन्हें कहता है, लिटन और स्टाउटलैंड को कहता है कि मैं प्रॉमिस करता हूँ कि मैं तुम्हारे लिए कल से खाना लेके आऊँगा हमेशा। और जैसे ही वो बाहर जाने वाले होते हैं तो वहाँ पर जो पर्शियन है जिसके बारे में हमने बात की थी वो आ जाती है और वो सारे हाँ, वहाँ पर रोटोम जो है वो बताता है कि लिटन जो पर्शियन है सॉरी वो अपना बदला लेने आई है। तो इसी में जो ऐश है वो पिकाचू को थंडरबोल्ट यूज़ करने का ऑर्डर देता है और जो लिटन होती है वो एम्बर यूज़ करती है, बट जो पर्शियन होती है वो दोनों अटैक को डॉच कर लेती है और पर्शियन फिर वहाँ से उछल कर जो स्टाउटलैंड है उस पर अटैक करने वाली होती है फ्यूरी स्वाइप से, लेकिन जो ऐश होता है वो उसे ब्लॉक कर लेता है और जो ऐश को वो चोट लग जाती है, लेकिन वो स्टाउटलैंड को बताता है कि नहीं ये केवल एक स्क्रैच है। फिर उसके बाद जो पर्शियन होती है वो लिटन पर अटैक करने की कोशिश करती है, लेकिन जो लिटन होता है वो उसे डॉच कर देता है और उस पर एम्बर का इस्तेमाल करता है, लेकिन जो वो एम्बर इस्तेमाल करता है वो पर्शियन के लिए इनफेक्टिव होता है क्योंकि वो उसे अपने पंजों से एक तरह से कट कर देता है। फिर जो स्टाउटलैंड होता है वो लिटन पर भौंकता है और उसे मतलब एक तरह से इशारा करता है कि और पावरफुल एम्बर का इस्तेमाल करो। फिर लिटन अपनी ट्रेनिंग को जो उसने करी थी उसको याद करता है और कोशिश करता है उससे भी कुछ एक ख़तरनाक अटैक करने की, और वो एक काफ़ी पावरफुल एम्बर का यूज़ करता है उस पर्शियन पर और वो कामयाब होता है क्योंकि उससे जो पर्शियन है वो भाग जाती है। फिर ऐश जो है वो कॉन्ग्रेचुलेशन कॉन्ग्रेट्स करता है लिटन को कि उसने अपनी पावरफुल एम्बर से लिटन को भगा दिया, सॉरी पर्शियन को भगा दिया। फिर उसके बाद जो रोटोम होता है उस पर कमेंट करता है कि अब चलो सब ठीक है कि सब अब एंडिंग जो है वो काफ़ी अच्छी है, लेकिन जो ऐश है ये काफ़ी बुरी बात है कि ऐश जो है वो लिटन को नहीं पकड़ पाया। फिर इसी के बाद जो ऐश है वो गुड बाय करता है लिटन और स्टाउटलैंड को और उन्हें प्रॉमिस करता है कि कल वो फिर से उनसे मिलने आएगा और उनके लिए काफ़ी सारा खाना लेके आएगा, जिससे जो लिटन है उसको चोरी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और जैसे ही नेक्स्ट डे जो ऐश है वो काफ़ी सारा खाना लेके उस घर में जैसे ही जाता है तो वो देखता है वो जो घर है वो बिल्कुल खाली है। सो फिर उसी के नेक्स्ट डे जो ऐश है वो उसी मार्केट प्लेस पे काफ़ी निराश होते हुए जा रहा होता है। वहीं जो एनेला होती है उस स्टोर की ओनर, वो ऐश को नोटिस कर लेती है और रियलाइज़ करती है कि क्या तुम ये उसे कहती है क्या तुम ये जो फूड है वो लिटन के लिए ले जा रहे थे। तो ऐश रिप्लाई करता है कि हाँ मैं उसके ले जा रहा था, बट जो उसका पुराना घर था वो वहाँ से चली गई, शायद इसमें मेरी कोई गलती होगी जिसके कारण वो चले गई। सो उस पर जो एनेला वो रिप्लाई करती है कि जो पीपल हैं वो पीपल ही रहेंगे और जो Pokemon हैं वो Pokemon ही रहेंगे, बस ऐसा ये एश्योर करो कि जो लिटन है वो हमेशा फ़ाइन है, वो जहाँ भी है वो ठीक है। सो उसी बीच जैसे ही वो बात कर रहे होते हैं तो उनमें से जो एक फ्रूट है वो ग्राउंड पे गिर जाता है और तभी जो लिटन है वो अचानक से अपीयर हो जाती है और उस फ्रूट को लेके चले जाते हैं। तो इस बीच जो ऐश, पिकाचू और रोटोम होते हैं वो सरप्राइज हो जाते हैं कि लिटन अचानक से कैसे आई। सो उसी बीच जो लिटन है वो सॉरी उसी बीच जो एनेला है वो लिटन को कहती है कि अगर तुमने अपने लिए कोई नई जगह ढूंढ लिया रहने के लिए तो ये फ़ाइन है, हम तुम्हारी उस जगह को कभी भी नहीं ढूंढेंगे या कोशिश नहीं करेंगे उसको ढूंढने की। तुम जहाँ भी रहो एकदम एक तरह से कह सकते हो कि यही कह रहे थे कि तुम जहाँ भी रहना चाहते हो तुम हमेशा खुल के रह सकती हो। सो इसी के बाद जो लिटन है वो वहाँ से भाग जाती है।